हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल YouTube channel में जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series 12 चल रही है, ठीक है, 12वीं सीरीज चल रही है और इस सीरीज में आपको Permutation Combination का सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ये आपको Permutation Combination का पार्ट 9 है और इस पार्ट में आपको क्वेश्चन नंबर 51 से लेकर क्वेश्चन नंबर 55 तक के सॉल्यूशन देखने को मिलने वाले हैं। लेवल वन, वन अभी कंटिन्यू है, उसी के आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलेंगे। और ये मैं कौन से बुक की करवा रहा हूँ आपको, ये Quantitative Aptitude book है जो कि कैट के लिए बुक है और Arun Sharma के द्वारा लिखी गई बुक है। तो इसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। काफ़ी अच्छी बुक है और इसमें जो सवाल है काफ़ी अच्छे हैं, ऐसे सवाल आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं। तो जो भी भाई बंधु अगर कैट का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, या कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन का, या फिर आपका बैंक पीओ क्लर्क एग्जामिनेशन हो गया, ibps bank po clerk हो गया, या फिर sbi bank po clerk हो गया, या फिर इंश्योरेंस सेक्टर का कोई भी एग्जामिनेशन हो गया, अगर इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन का आप तैयारी कर रहे हो ना, तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। साथ ही साथ ये किताब भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है प्रैक्टिस करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए होगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चाहो तो डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। साथ ही साथ जो मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप है या फिर जो मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है, वहाँ पे भी मैं लिंक डाल देता हूँ, वहाँ पे भी, वहाँ से भी आप डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो, ठीक है। और वो जो व्हाट्सएप का जो लिंक है और जो टेलीग्राम का जो लिंक है वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी अच्छा हो तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों लेट नहीं करते हैं, 5 क्वेश्चंस हैं और उनका सॉल्यूशन फटाक से हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट किया जाए। हाँ तो दोस्तों पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। सबसे पहले सवाल को समझ लो। सवाल में बोला क्या जा रहा है, in how many ways a selection can be made of at least one fruit out of 5 bananas, 4 mangoes and 4 almonds. ठीक है, देखिए सवाल में क्या बोल रहा है कि हमें सिलेक्शन करना है, ठीक है। How many ways a selection can be made, हमें सिलेक्शन करना कम से कम एटलीस्ट वन फ्रूट, हमें एक फल लेना है जिसमें कहाँ से लेना हमें, तो 5 हमारे पास केले हैं, बनानाज हैं, 4 मैंगोज हैं और 4 क्या हमारे पास आलमंड्स हैं, ठीक है। तो इन तीनों फलों में से हमें एटलीस्ट कम से कम एक क्या करना है, हमें सेलेक्ट, सिलेक्शन करना है। एक चीज़ यहाँ पे समझिएगा, हमारे पास कितने 5 बनानाज हैं, तो एटलीस्ट बोल रहा कम से कम एक, ठीक है। तो 5 अगर मेरे पास बनानाज हैं, समझिएगा ध्यान से, अगर मेरे पास 5 बनानाज है तो इसको कितने सारे तरीके से हम ले सकते हैं, ठीक है। तो इसको अगर आप ध्यान रखोगे तो कम से कम यहाँ पे एक बोला जा रहा है, तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, कम से कम या तो हम एक ले सकते हैं, 2 ले सकते हैं, 3 ले सकते हैं, या 4 ले सकते हैं, या फिर 5 ले सकते हैं। एक और तरीका है, ठीक है, वो कौन सा तरीका है कि हम कुछ नहीं लेंगे, ठीक है, तो हमारे पास कितने तरीके हो गए लेने के, हम ये बनानाज नहीं लेंगे, हम मैंगोज ले लेंगे। ठीक है, तो अगर मैं सिर्फ बनानास की बात करूँ तो बनानास को कितने तरीके से लिया जा सकता है, एक दो तीन चार पाँच और जीरो। ठीक है, मतलब तरीका कितना हो गया आपके पास, सिक्स वेज हो गया। ठीक है, उसी तरह से अगर मैं मैंगोज की बात करूँ, मैंगोज की, तो मैंगोज को कितने तरीके से ले सकते हो, तो मैंगोज को हम लोग ले सकते हैं जीरो हो गया, वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया और फोर हो गया, मतलब कितने हो गए आपको, फाइव वेज हो गए। ठीक है, सिमिलरली समझ लेना आप फोर आलमंड्स भी, आलमंड्स, फोर आलमंड्स भी आपका कितना हो जाएगा, यही हो जाएगा, सेम हो जाएगा, और कितना हो जाएगा आपका, फाइव वेज हो जाएगा। क्लियर है? तो इतने तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, सिलेक्शन कर सकते हैं। अब क्या बोला, इन तीनों में से करना है, इन तीनों में से एटलीस्ट वन करना है। तो तीनों का जब हमारे पास वेज की बात आएगी या सिलेक्शन की बात आएगी, कितने तरीके से हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, तो हो गया बनानास का छः, फोर मैंगोज का हो गया फाइव और फोर आलमंड्स का हो गया कितना आपको फाइव। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका टोटल आ जाएगा यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा आपका टोटल आ जाएगा वन फिफ्टी। ठीक है, कितना आ गया आपको एक सौ पचास आ गया। इतने वेज से हम लोग क्या कर सकते हैं, सिलेक्शन कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ और है यहाँ पे, एक चीज़ ये है कि एक तरीका ये भी तो है मेरे पास कि जिसमें हमको सिलेक्शन नहीं भी करना है। ठीक है, एक तरीका तो वो है, तो हम क्या करेंगे उसको एक माइनस यहाँ से कर लेंगे, तो ये हो जाएगा आपका कितना वन फोर्टी नाइन। तो वन फोर्टी नाइन तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, सिलेक्शन कर सकते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ पर, समझ गए होगे बात को। ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा सवाल है दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं, तो इसलिए दोनों को एक जगह ही ले लिया गया है। देखिए बावन नंबर में क्या बोला जा रहा है, there are five different Jeffrey Archer books, three different Sidney Sheldon books and six different Johnson Grisham books. The number of ways in which at least one book can be given away, ठीक है, कैन बी गिवन अवे, ठीक है, एटलीस्ट कम से कम हमें एक देना है। देखो यहाँ ध्यान समझना कि पांच डिफरेंट मेरे पास क्या है, जेफरी आर्चर बुक्स हैं, पांच हैं वो, ठीक है, तो पांच डिफरेंट जेफरी आर्चर बुक्स हैं, थ्री डिफरेंट क्या हो गया आपके सिडनी सेल्डन बुक्स हो गए, और सिक्स डिफरेंट क्या है मेरे पास जॉन ग्रिशम बुक्स हो गए। ठीक है, तो टोटल मेरे पास किताब कितने हो गए, चौदह हो गए। ठीक है, अब देखो मेरे पास जो वेज है सिलेक्शन का वो दो वेज है, या तो हम लेंगे या तो हम नहीं लेंगे। ठीक है, तो मेरा वेज में बात कर रहा हूँ यहाँ पे, तो वेज हमारे पास क्या है कि या तो हम लेंगे या तो नहीं लेंगे। तो मेरे पास टोटल वेज कितने हो गए, मेरे पास टोटल वेज हो गए दो। ठीक है, टोटल वेज कितने हो गए दो, और टोटल बुक्स मेरे पास कितने हैं आपको चौदह हैं। ये क्या हो जाएगा आपका टू टू दी पावर क्या हो जाएगा फोर्टीन, और एक यहाँ से हम माइनस करेंगे क्योंकि एक हमारा वेज क्या है जो कि लेना नहीं वाला है, तो वन यहाँ से क्या कर लेंगे हम लोग माइनस कर लेंगे। तो देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, यही हमारा जवाब है। डी ऑप्शन क्या होगा यहाँ से सही हो जाएगा। ठीक है, अब आ जाते हैं फिफ्टी थ्री नंबर सवाल पे। यहाँ पर क्या बोले, in the above problem find the number of ways in which at least one book each author can be given.
ठीक है, एटलीस्ट यहाँ पे क्या करना, इसी प्रॉब्लम से हमारे ऊपर वाले प्रॉब्लम से रिलेटेड है। Find the number of ways, कितने वेज हैं in which at least one book, कम से कम हमें क्या देना है, एक बुक देना है of each author, each author का हमें एक बुक देना है। तो 53 नंबर देख लेते हैं। तो 53 नंबर में हमें ईच का बोला जा रहा है। तो देखो जेफरी आर्चर बुक कितने आपके पास, 5 है और उसको दो तरीके से दिया जा सकता है, तो ये हो गया 5 माइनस वन हो गया। ठीक है, अब आ जाते हैं हमारे पास थ्री डिफरेंट सिडनी शेल्डन बुक्स है, तो two to the power three minus one हो जाएगा। ठीक है, 6 डिफरेंट क्या आपको जॉन ग्रिशम बुक्स हैं, तो ये जगह two to the power six minus one. ठीक है, ये हो जाएगा आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए, तो अगर ध्यान से देखोगे तो ऑप्शन डी इसका भी क्या होगा आपको सही होगा। समझ गए होगे सवाल को भी। ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, there is a question paper consisting of 15 questions, each question has an internal choice of 2 options. In how many ways can a student attempt one or more questions of the given 15 questions in the paper? देखिए एक क्वेश्चन पेपर है जिसमें 15 क्वेश्चंस क्या आपको कंसिस्टिंग ऑफ 15 क्वेश्चंस है। अब ईच क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, इंटरनल चॉइस है, जिसमें कितने ऑप्शंस है आपको, 2 ऑप्शंस है। ठीक है, तो कोई student in how many ways, कितने तरीके से कोई student attempt one और मोर क्वेश्चंस, एक और ज्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने हैं इन 15 सवाल में से जो 15 सवाल उसको गिवन है। समझ गए यहाँ पे। ठीक है, तो देखिए एक जैसे मुझे एक सवाल दे रखा गया, जैसे 15 क्वेश्चंस यहाँ पे बोल रहे, ध्यान से इस चीज को समझना। एक तो हमारा ये क्वेश्चंस हो गया, ठीक है, और एक क्या हो जाएगा, इसमें दो ऑप्शंस बोले जा रहे हैं, ये दो मेरे क्या हो गया ऑप्शंस हो गए। तो टोटल अगर कुल मिला के देखोगे तो एक तो हमें क्वेश्चन चूज करना पड़ेगा और उसके बाद उसमें जितने भी ऑप्शंस है उसको चूज करना पड़ेगा। तो ये हो गया पहला और ये क्या हो गया आपका दूसरा। तो टोटल कितने वेज हो गए यहाँ पे, टोटल देखोगे तो 3 वेज हो गए, यहाँ पर हो जाएगा 3। और टोटल सवाल कितने हमारे पास, 15 क्वेश्चन है, 3 टू दी पावर क्या आ जाएगा आपको 15, और एक तरीका क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस हो जाएगा जिसमें हम लोग कुछ भी चूज नहीं कर रहे हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए, यही आपका जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, समझ गए सवाल को भी। ठीक है, चलिए अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है और ये इस वीडियो का अंतिम सवाल है। और इस सवाल में क्या बोला जा रहा है, how many numbers can be formed with the digits 1 6 7 8 7 6 1 so that the odd digits always occupy odd places. ठीक है, देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि कितने तरीके से हम हमारे पास जो डिजिट दे रखा गया, कितने तरीके से हम लोग ए नंबर फॉर्म कर सकते हैं। एक तो हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात डिजिट से यहाँ पे दे रखे गए हैं और इससे हमें क्या करना है, नंबर फॉर्म करना। अब इसमें कंडीशन क्या है कि so that odd digits always occupy, odd digits जो होना चाहिए ना वो ऑलवेज क्या होना चाहिए आपका, ऑड प्लेस को ही ऑक्यूपाई करना चाहिए। ठीक है, सवाल समझ में आ गया होगा। हमारे पास सेवन डिजिट से रखे गए हैं, सेवन डिजिट्स का मुझे क्या करना, नंबर बताना है कितने नंबर बन सकते हैं जिसमें आपका ऑड डिजिट जो है ना हमेशा क्या करेगा आपको ऑड प्लेसेस को ही, ऑड प्लेसेस को ही आपको ऑक्यूपाई करेगा। ठीक है, तो हमारे पास कितने हैं, हमारे पास डिजिट्स हैं सात, तो सात प्लेसेस हो जाएंगे। एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छः हो गया और ये क्या हो गया आपका सात हो गया। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये हो जाएगा आपका ऑड प्लेसेस, ये हो जाएगा आपका इवन, फिर हो जाएगा भैया ऑड, फिर हो जाएगा इवन, फिर हो जाएगा ऑड, फिर हो जाएगा इवन और फिर क्या आ जाएगा आपका ऑड आ जाएगा। ठीक है, तो अगर देखोगे तो ऑड प्लेसेस कौन सा, एक को दो तीन और क्या हो जाएगा आपका चार, और बाकी सारे क्या हो जाएंगे आपको इवन हो जाएंगे तीन प्लेसेस। अब हमारे पास जो नंबर्स हैं वो क्या है आपको, एक तो वन है, सिक्स है, सेवन है, एट है, सेवन है, सिक्स है और क्या आपको वन है। तो यहाँ पे ऑड नंबर कौन कौन सा हो जाएगा, एक हो जाएगा आपका एक, सात, सात और ये क्या हो जाएगा आपका एक। ये सारे क्या हो जाएंगे ऑड हो जाएंगे। ये ऑलवेज क्या होने चाहिए आपको ऑड प्लेसेस पे होने चाहिए। ठीक है, ये ऑलवेज क्या होना चाहिए आपको ऑड प्लेसेस पे होना चाहिए। तो सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा number of ways to fill odd places. सबसे पहले तो वही निकालना पड़ेगा। इतना आपको परीक्षा में सॉल्व करने के लिए लिखने की जरूरत नहीं है, बस मैं यहाँ समझाने के लिए इतना लिख दे रहा हूँ। Number of ways to fill odd places, तो ऑड प्लेसेस कौन कौन से, एक दो तीन चार है। ठीक है, तो इन चारों को फिल करना हमारे पास नंबर भी क्या आपको चार है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका चार नंबर है, हो गया फोर फैक्टोरियल। ठीक है, अब ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे सेवन भी आपका रिपीट हो रहा है और आपको क्या हो रहा है, आपको वन भी रिपीट हो रहा है, तो उतने से क्या करना पड़ेगा मुझे डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फैक्टोरियल टू से हम डिवाइड करेंगे क्योंकि सेवन भी रिपीट हो रहा है और वन भी रिपीट हो रहा है, और टू से क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, क्योंकि दोनों ही रिपीट हो रहे हैं ना, इसलिए टू से हमने क्या कर दिया मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये आ जाएगा आपका फोर इंटू थ्री और नीचे में बच जाएगा आपका टू, क्योंकि two factorial two factorial cancel out हो जाएगा। ये टू से चला गया और बच गया टोटल यहाँ पे कितना आपको छः, टू थ्री का कितना हो जाएगा आपका सिक्स हो गया। ठीक है, ये हो गया और प्लेसेस की बात होगी। अब number of ways to fill even places, ठीक है, इवन प्लेसेस का मुझे देखना है, तो इवन प्लेसेस पे आप देखोगे तो नंबर कौन कौन से, एक तो छः है, आठ है और छः है, तो कितने और तीन प्लेसेस भी हैं, तो यहाँ पे तीन हो जाएगा फैक्टोरियल। और रिपीट आपको कौन सा हो रहा है यहाँ पे सिक्स क्या, और आपको रिपीट हो रहा है तो टू का क्या हो जाएगा आपका फैक्टोरियल हो जाएगा। ये आ जाएगा आपको कितना थ्री थ्री आएगा ना जवाब, इसका आंसर हो जाएगा थ्री। तो टोटल नंबर ऑफ वेज हो जाएंगे, दोनों को लेके लिखना पड़ेगा, नंबर ऑफ वेज हो जाएंगे, number of ways is equal to जाएगा सिक्स तो हो गया ऑड वाला, और इवन वाला जाएगा थ्री, और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, एटीन। तो एटीन तरीके से एटीन वेज हमारे पास हैं जिसमें odd digits always occupy odd places होंगे, ठीक है। एटीन नंबर्स हमारे यहाँ पे क्या होंगे, फॉर्म होंगे। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, समझ गए सवाल को, ठीक है। तो दोस्तों ये इस वीडियो का अंतिम सवाल था और ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है, और मैं आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो जितने भी आपको सवाल बताए ना सारे ही समझ में आ गए होंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आता है तो यार लाइक भी जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए होगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके मेरे रख सकते हो, या फिर अ, मेरा व्हाट्सएप ग्रुप में भी मिल जाएगा और आपको टेलीग्राम के भी ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching our video and best of luck for your future.